इस धरती के ज़्यादातर लोग कितने जागरूक हैं?
आजकल की दुनिया में?
हाँ, लॉस एंजलिस में। आप यहाँ समय बिताते हैं।
पूरी दुनिया की बात करते हैं। मैं लॉस एंजलिस के बारे में कोई फैसला नहीं सुनाना चाहता। पूरी दुनिया में दुर्भाग्य से ये एक बहुत छोटी संख्या है, बहुत छोटी। ऐसा क्यों है? लोग जागरूक क्यों नहीं? इसकी मुख्य वजह यह है कि उन्होंने खुद को बहुत महत्वपूर्ण माना है। वो ये नहीं समझते कि वो सिर्फ़ कुछ समय के लिए ही धरती पर हैं। वो आए हैं और चले जाएँगे, लेकिन इसे लेकर इतना हंगामा हो रहा है।
What is me has become too important.
मैं कौन हूँ? यह बहुत महत्वपूर्ण हो गया है। मैं क्या हूँ? जो मेरा शारीरिक रूप है, वही मूल रूप से मैं हूँ, है ना? तो जब मेरी सीमाएँ बहुत महत्वपूर्ण हो जाती हैं तो सचेत होने का कोई तरीका नहीं। ऐसे में आप खुद के खिलाफ काम करते हैं। इससे फ़र्क नहीं पड़ता कि आप कितनी मेहनत करते हैं। पूरे विश्व के स्वाभाविक रूप से आत्मज्ञानी ना होने की एकमात्र वजह यह है कि लोग अपने जीवन के बारे में बहुत गंभीर हैं। वो इसे लेकर सहज नहीं है, वो इसे लेकर बहुत गंभीर हैं। देखिए, आप अभी अभी इनर इंजीनियरिंग ऑनलाइन प्रक्रिया से गुजरे हैं। अगर आप पूरे सौर मंडल को देखें तो इस सृष्टि में सौर मंडल बस एक छोटा सा कण है और इस कण में धरती एक बहुत छोटा सा कण है। उस बहुत छोटे कण में लॉस एंजलिस और भी छोटा कण है। उसमें आप एक बड़े इंसान हैं। यह एक गंभीर समस्या है। यह कोई छोटी समस्या नहीं है। तो जब आप यह समस्या पैदा करते हैं तो आप सचेत नहीं हो सकते। आप बस मानसिक रूप से सजग हो सकते हैं, क्योंकि तब सब कुछ जीवन चलाने के बारे में होता है। आप जितने ज़्यादा मानसिक रूप से सजग बनते हैं, उतना ही आप में एक मांसाहारी जानवर जैसा बनने का झुकाव होता है। आप जानते हैं, मांसाहारी जानवर में बहुत मानसिक सजगता होती है, क्योंकि हर दिन उसे भोजन का शिकार करना होता है। मैंने भारत के जंगलों में बहुत समय बिताया है। आपको एक बाघ को देखना चाहिए, वो कितना सजग होता है। वो कितना सजग होता है, क्योंकि अगर वो सजग नहीं होगा तो उसे खाना नहीं मिलेगा, वो भूखा मर जाएगा। उसे बहुत सजग होने की ज़रूरत है अपना भोजन पाने के लिए।
ज़्यादातर लोग सोचते हैं कि बाघ जिसे चाहे मार सकते हैं। नहीं, उसके लिए अपना शिकार पाना बहुत मुश्किल होता है क्योंकि सभी शाकाहारी जानवर उससे तेज हैं और उनके शरीर में पसीना भी होता है तो वह ज़्यादा देर तक भाग सकते हैं। बाघ बस एक बार दौड़ पाता है और उसी दौड़ में उसे शिकार पकड़ना होता है, वरना उसका शरीर बहुत गर्म हो जाता है, फिर वो भाग नहीं सकता। वो बस असहाय होकर बैठ जाता है क्योंकि उसका शरीर काफ़ी गर्म हो जाता है। आपको ये पूरा खेल देखना चाहिए, ये सब कैसे होता है। खाना न मिलने पर वो कितना परेशान हो जाता है। वो जानता है कि उसकी ऊर्जा कम हो रही है और समय बीतने के साथ उसकी शिकार करने की क्षमता और कम हो जाएगी। आपको उसके चेहरे पर चिंता देखनी चाहिए तो वो बहुत सजग होता है। मांसाहारी जानवर की यह प्रकृति होती है। जब आपकी मानसिक सजगता वैसी हो जाती है तो आप एक शाकाहारी की तरह बन जाते हैं। हमेशा ये देखते रहते हैं कि आपको क्या मिल सकता है, क्या मिल सकता है। ये जीवन के किसी भी स्तर पर हो सकता है जिसमें लोग शामिल हैं। हर समय वो कुछ ना कुछ पाने की कोशिश कर रहे हैं, क्योंकि मानसिक सजगता से ऐसा ही होता है। मैं ये नहीं कह रहा कि आपको सजग नहीं होना चाहिए, लेकिन अगर आप सचेत और सजग हों तो ये एकदम अलग तरीके से काम करता है। लेकिन अगर आप बस अपनी मानसिक सजगता को बढ़ाते हैं तो आप एक शिकारी जैसे हो जाएँगे, हर समय इंतज़ार करेंगे, धात लगाकर बैठेंगे।
तो अगर मैंने आपको ठीक से सुना तो बहुत से लोग जो चेतना पाने की कोशिश करते हैं, पर उसके बजाय मानसिक रूप से और सजग हो रहे हैं। तो कैसे कोई मेहनत करे सचेत होने के लिए? अगर ये कोई ऐसी चीज़ नहीं है जिस पर या जिसे पाने के लिए काम किया जा सके, तो रास्ता क्या है?
देखिए, आपका प्रश्न था चेतना पाने की कोशिश। आप चेतना पाने की कोशिश कैसे करेंगे?
Or I guess a higher consciousness.
आप किस दिशा में कोशिश करेंगे? क्योंकि आप खुद चेतना है, है ना? कोशिश करने की जरूरत क्या है? देखिए, हम दुनिया में किसी स्तर की काबिलियत पाने की कोशिश कर सकते हैं, हम कोई कौशल पा सकते हैं, हम कोई क्षमता पा सकते हैं जो हमारे काम में हमें बेहतर बनाएगी,
With whatever we are doing.
लेकिन आप चेतना नहीं पा सकते। इसे आराम की स्थिति में आना होगा, तभी यह सचेत होगा। जब यह बहुत सजग हो जाता है तो यह एक जानवर जैसा हो जाता है। तो जानवर बनने में कुछ बुरा नहीं है, लेकिन इतना विकास होने के बाद भी आप पीछे जा रहे हैं। देखिए, इंसान होने का सबसे महत्वपूर्ण पहलू यह है कि आप अपने विकास की प्रकृति, दायरा और गति तय कर सकते हैं। कोई भी प्राणी ऐसा नहीं कर सकता। यह इंसान होने का सबसे महत्वपूर्ण पहलू है कि आप वो प्रकृति, दायरा और गति तय कर सकते हैं जिससे आपका अपना विकास होगा, जो कोई अन्य जीव तय नहीं कर सकता। उन्हें प्रकृति आगे ले जाती है जिस भी गति से वो ले जाती है। योग का यही मतलब है, रूपांतरण के साधन, ताकि आप अपने विकास की प्रक्रिया को तेज कर सकें।